आज हम भारत के एक ऐसे चित्रकार के बारे में बात करेंगे जिन्होंने ग्रामिन अंचल को अपने चित्रों में उपके रहे और उनके चित्रों में इस्त्री पुर्षों के ग्रामिन और शहरी द्रिश्य प्रकरती के विविन आयाम और नारी अंकन में उन्होंने उसको एता के साथ सुंद्रे के साथ उसको चित्रत किया है इनका नाम है एन एस बेंद्रे नारायन्ट श्रीधर बेंद्रे नारायन्ट श्रीधर बेंद्रे का जन्म की सगस्त 1910 को इंदौर में हुआ था और इन्होंने अपनी प्राइरंबिक शिक्षा पूंड करके 1933 में आग्राव शिवड्याले से सनातक की उपादी प्राप्ट की और फिर ये पुने इंदौर आ गए और इंदौर आके ने अपनी काला शिक्षा अरम की और यहां पर ही राज के कला में आजले में दत्तात्रे दमोदर देवलालिकरजी से कला का प्राप्ट किया हुआ ये वही एक कला गुरु हैं जिनसे प्रसिद्रे चित्रकार म.फ उसनने भी प्राप्ट किया था उनका भी आरंबिक जीवन इन दौर में बीता इन दौर ने काफी महान चित्रकार रजा है उसेन है बेंद्रे है तो इन सभी कलाकरों का जो जीवन है यही पर आरंबिक जीवन यही पर बीता तो यहां पर इन्होंने आरंबिक शीक्षा प्राप्त करके और फिक यहां डीडी जेवलाली कर कला माविद्याले में भी फ्रक्षिक्षन प्राप्त किया यहां मुख्य रूप से उसमें द्रश्य चित्रन की इन्होंने शिक्षा ली और प्रमुक चित्रों में उसमें के हरकी पोड़ी, हरिद्वार, बनारस्खाट, ओमकारेश्वर ऐसे कई द्रश्य चित्रों का इन्होंने निर्माण किया और फिर यह मुंबई चले गए, 1934 में मुंबई में इन्होंने राज्य का कला डिप्लोमा इन्होंने ट्राप्ट किया कला शिक्षा की समापती के बाद बेंद्रे ने स्वतन रुप से कला का स्वजिन अपने आरम कर दिया और कश्मीर सरकार के विजिटर ब्यूरो में एक अलाकार के पद पर कलाकार पत्रकार के रूप में इन्होंने तीन वश्च तक 1936 से 49 तक इन्होंने कारे किया यहां पर भी वह प्रकृती से बहुत प्रभावित रहे और उससे प्रभावित रहे कई द्रशिय चित्रों का निर्मान किया और 1945 में शांती निकन निकेतन की यात्रा किया और उस दोरान उन्होंने टेमपरा मध्यम का भी प्रयूप किया तो यह मूलते द्रशिय चित्र कलास से इन्होंने अपना जीवन का आरम किया और फिर दीरे दीरे यह जो है आकरती मूलत किया ग्रामिट जीवन या शहरी जीवन को इन्होंने चित्रन आरम किया और इनके कलास शिक्षण के बाद इनकी जो शैली है उसको बेंदरी शैली के रूप में भी हम जान सकते हैं और सत्यम शिव सुन्दरम का अद्बुत मेल इनकी कलास शैली में दिखाई देता है 1950 से 66 तक जब ये वड़ोधर है तो वहाँ पे इन्होंने कला विद्यारतियों को कलास शैक्षण प्रदान की और 1952 में भारत सरकवाद द्वारा चीन भीजे गए संसकत्रदी दल में भी एक बेंदरे सदिस्षण के रूप में शैली की बात करें तो उनके ऊपर Families से राजपूत और मुगलकलाका प्रभाव मिलता है उन्होंने द्रशे चितरण भी काफी किया तो उनके चितरों में द्रशे चितरण का भी प्रभाव हुने जो वेग्रारौंड में उनके जो द्रशे है उसमें प्रकर्ति का सुन्दर मेल दिखाई देता है और फ्रेंच कलाकरों में गोगा और मातिस की छितराई दूत विकड़ा और सेजा से गहरा आभास और बेदक जस्टी कोचर इन्हों ने प्राप्त की और 1947 से 48 में विश्व के अधिकांश प्रमुक दिशों का प्रहमन करने के करण Nered उनके कला में विविद विशे कला तकनिक इस्थितिन नियुजन और चितरण आदीस से कारे करने में सफलत प्राप्त की कलातम क्विश्ष्टा की बात करें तो बेंद्रे की कला क्रतियों में सबसे उनका जो प्रात्मिक महत्व की चीज है मात्यम के रूप में रंग को हम किसी कलाक्रती से अलग नहीं देख सकते जो लोग कला के संबंद में बोलते या लिखते हैं उन्हों उन्हें रंगों के बारे में गहरी समयच्छ करने चाहिए तो रंगों के प्रति उनका विश्यश लगाव रहा और रंगों को अपने चित्रों में महत्व दिया और उनके चित्रों में चटक रंग योदना उनके चित्रों का मुख्यादार रही और उसमें एक तरह की संगीत की उत्पति हम प्रतीत करते हैं उसमें बेन रहने पतले रंगों को अव्चेतन के प्रभाव से कैनबास पर फैला कर या भाहा कर यासान इस्तान पर मिशुद कर बिCuत्र प्रभाव तता चुरव बनाए इस प्रकार की अमूर चित्रकारी कुछ ही दिनों कर पर है और जादे तर उनकी चित्र जो है आक आकरती मुला किया figurative हैं उन्हों टेक्नीक में जैसा पहले बताया कि कहीं कहीं उनके चुत्रों में pointism भी दिखता है विंदु वाद भी दिखता है रंगों को छोटी-छोटे dots में उन्होंने लगाया है और बेंद्रे की कला आकार को सरलवा इसपस्ट रूप में उन्होंने forms को बनाया है forms का simplification किया है और उसमें सुंदर के रंगों का प्रयोक किया है और आकारों में गठन शिलता है तु रंगों का प्रयोक घनवाद यों के समान नँकर करके भारतिय मूर्थी मूर्ती कला से प्रभावित होकर किया हैं उनके चित्रों में आकार मानो प्रस्ट भूमे से उद्य होते हैं और पुने प्रस्ट भूमे में समा जाते हैं और फॉर्म्स जो हैं वो खाली फ्लैट कलर्स का भी यूज किया पर घनवादियों के समान नहीं किया कि रंग यूजना जो है विलकुली विशे को समर्थन में नहीं हो उनोंने उनके फॉर्म्स जो है वो बैक्ग्राउंड में से निकल के आ रही है मरज हो रही है निकल के आ रही है ऐसा प्रभाव उनके फॉर्म्स में और कलवस का रहा और जैसा पूर में बताय की मुगल और राजपुत कला का प्रभाव भी दिखाई देता है कहीं कहीं रिखाओं में घनवादी प्रभाव दिखता है रंगों की जस्टी से बात करें तो फाववादी प्रभाव भी हम उसमें देख सकते हैं सूरज मुखी के शेक वाले चित्र में घनवादी तता फाववादी प्रभाव दिखाई पड़ता है सूरज मुखी जो चित्र है वो उनके काफी प्रसिद्ध हुए जिसे वेंगों के भी सूरज मुखी चित्र शंक्रिला काफी प्रसिद्ध हुई थी और इनके इन चित्रों में आखरतियों के विभाजन में पारदर्शिता समुक परिपेक्ष में से मूल आकारों का सौंदर है और चित्र की सपाट डिजाइन और रंगों का आकशन इनके चित्रों की विशेष्टा बनती गई शेली और माद्दी हम के बारे में बात करें तो बेंदर ने किसी विशेष्ट शेली का चाय परमपरावादी हो चाय आधुनी को उसका अनुकरण ने किया और अपनी एक खुद की शेली बेंदर शेली के रूप में अपनी पहचान बनाएगी नारी चित्रंड में भी उन्होंने इस खाशे में काम किया उनके पात्रों में हमें भाव प्रमणता गामबेरिय के दर्शन होते हैं उन्होंने कैनवास पर जो भी अभी व्यक्ति की वे अत्यंत सुन्दर और चित्ता कर्शक बन पड़ती है उनके जनरंगों और तैलरंगों में किये गए अंकन का चित्ता कर्शक वैबव उस सबसे भिन और अनुठा है प्रकरती मानाव जीवन के कितने ही रुपाकरों के लिए पैन एंड इंक तथा पैंसिल माध्यम का भी प्रयोग किया माध्यम की विवित्ता उनकी कलाकी एक अन्यतम विषिश्टा है तो इस तरह से बंद्रे ने अपने आपको किसी निश्चत शेली में या हम कहें किसी वाद में उन्हों ने अपने आपको समाहित ने किया या उसके सूचक नीवने उन्होंने जिस तरह से विवितन देशों का ब्रहमण किया धीरी जिरी उन्हे zwischen की अपनी शैली विक्षित होते गई और उस शैली में भी माध्यम का बंधन नहीं रहा उन्होंने लगबक सभी माध्यम में कारे किया तेल रंग, जल रंग, टैमपरा, पैन, इंक, सभी मादियों में कारे किया तो हम अध्यन कर रहे हैं भारत के एक ऐसे विशिष्ट कलाकार के बारे में जिन्होंने मानव अंकन या ग्रामिन या शहरी जीवन अंकन में अपनी पहचान बनाई हम उनके बारे में और आगे दिन्द करेंगे अपने दूसरे लेक्शन